एनडीए की तरफ से एक बार फिर ओम बिरला लोकसभा स्पीकर पद के लिए उन्होंने नामांकन दाखिल किया है। पिछले 24 घंटे से ये कोशिश की गई, सत्ता पक्ष की तरफ से राजनाथ सिंह को ये जिम्मेदारी दी गई कि वो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से बातचीत करें और एक आम सहमति बनी। आज सुबह राहुल गांधी ने ये कहा संसद में कि स्पीकर पद के लिए विपक्ष पूरी तरह से समर्थन देने को तैयार है, लेकिन परंपरा के मुताबिक डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को मिलना चाहिए। और इस बाबत जब कम्युनिकेशन नहीं हो पाया तो कांग्रेस पार्टी के सबसे वरिष्ठ सांसद, आठ बार के सांसद के सुरेश को विपक्ष की तरफ से लोकसभा स्पीकर पद के लिए नामांकन दाखिल करवाया गया। बहुत दिलचस्प है कि आज़ादी के बाद पहली बार लोकसभा अध्यक्ष के लिए चुनाव होगा कल सुबह ग्यारह बजे। और इस सब के बीच Kumari Selja कांग्रेस पार्टी की वरिष्ठ नेता हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं जिन्होंने कल अपना शपथ लिया है। कल आपने लोकसभा पद मेंबर के लिए ओथ लिया है, लेकिन आज जो जो एक कन्वेंशन है उसके विपरीत जिस तरह से अब चुनाव होगा और आप लोगों ने दलित है, आठ बार के सांसद हैं, वरिष्ठ सांसद हैं कि सुरेश को उतारना पड़ा, इसको किस तरह से
आप देखिए कि लोकतंत्र की कैसे धज्जियाँ उड़ती हैं और संसदीय प्रणाली की कैसे धज्जियाँ उड़ती हैं। एक परंपरा रही है, उस परंपरा को तोड़ने की जिम्मेवारी पूरी तौर पूरे पूरे तौर से सत्ता पक्ष की है। अगर ये बात करते विपक्ष के साथ और हमारी ओर से राहुल जी ने और नेताओं ने ऑफर भी किया था, तो कहीं ना कहीं बातचीत करके इन सब चीज़ों को ठीक रखते और जो परंपरा थी वो चली आती। लेकिन परंपरा तोड़ी है भाजपा ने और इनका जो एक अपना अहम ज़्यादा है उसने तोड़ी है।
आपको लगता है पिछले कई दशकों में कई बार मिली-जुली सरकार बनी, कई बार अपने दम पे मेजोरिटी नहीं होने के बावजूद सरकारें बनी और लंबे समय तक चली भी, चाहे वो मन, डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार हो, वाजपेयी जी की सरकार हो, लेकिन इस परंपरा को निभाया गया। ये परंपरा नहीं निभाने की जिम्मेदारी किस?
सत्ता पक्ष की है, पूरी तरह से सत्ता पक्ष भाजपा की है, इनके नेतृत्व की है। इन्होंने चाहा ही नहीं कि कंसेंसस हो। अगर ये चाहते तो बिल्कुल एक अच्छे ढंग से सुचारू रूप से नई लोकसभा की अठारहवीं लोकसभा की नींव रखी जाती, लेकिन इन्होंने शुरुआत ही ऐसे कर दी। विपक्ष के साथ आप कॉन्फ्रंटेशन चाह रहे हैं, आप जो हमारी नई संसद है उसमें चाहते ही नहीं कि शुरुआत अच्छी हो और आगे तक हम अच्छा चलाएं।
लेकिन संख्या बल अभी भी उनके पास है। अगर संख्या बल है बावजूद इसके प्रत्याशी उतारना, क्या संसद के तापमान को बढ़ाना चाहते हैं आप?
देखिए, दो बातें होती हैं। एक है कि जब आपने नहीं किया तो पॉलिटिकल पॉइंट भी है ये, देश देख रहा है कि कैसे आपने विपक्ष को इस तरह से कॉर्नर किया, तो विपक्ष को भी अपना स्टैंड लोगों के सामने लाना पड़ेगा, वरना लोग हमारे से पूछेंगे कि भाई उन्होंने आपके साथ ऐसा किया और आप चुपचाप खड़े रहे। पहली बात ये। दूसरी बात ये है कि हमारा पूरा प्रयास होगा कि हम दूसरी पार्टियों से भी अप्रोच करेंगे ताकि जो हमारे उम्मीदवार हैं सुरेश जी, कोडिकुन्निल सुरेश जी, वो जीतें और वो एक नई परंपरा फिर बने।
एक सवाल आपसे, समन्वय की जरूरत हरियाणा कांग्रेस में भी है। आप कल शपथ ली हैं, बहुत कुछ ही महीनों में चुनाव होना है, किरण चौधरी पार्टी छोड़ के चली गई, एक समन्वय की कमी लग रही है। कल समीक्षा बैठक भी होगी यहाँ पे, उसको किस तरह से?
नहीं, हमें खुशी है कि शीर्ष नेतृत्व द्वारा मीटिंग बुलाई जा रही है और उसमें आगे का विधानसभा चुनाव के लिए मेहनत हो और हमें निर्देश मिले, हमारा मार्गदर्शन हो, ताकि आगे हम जो मूड लोगों का है हरियाणा का, उस मूड को पहचानते हुए हरियाणा में भी कांग्रेस पार्टी की सरकार बने।
एक परिवार जिसका इतना लंबा अरसे से पार्टी के साथ एसोसिएशन था, उस पार्टी की एक पीढ़ी पूरी तरह से बीजेपी में चली गई, किरण चौधरी, श्रुति चौधरी। आपको लगता है कि ये जिम्मेदारी वर्तमान अध्यक्ष या प्रभारी के ऊपर था कि बातचीत करके रास्ता निकाला जाता?
बिल्कुल होना चाहिए था और उनकी जिम्मेवारी थी, लेकिन अभी भी मुझे लगता है इनकी जिस तरह की सोच है और कहते हैं अब <laughs> मतलब क्या सोच है, अब जब ये कहा जाए कि परंपरा तो आदमी ही निभा सकते हैं, महिलाएँ नहीं निभा सकती, ऐसी सोच जो <laughs> रखेंगे, मुझे नहीं पता कि उनकी टिप्पणी सोनिया जी, इंदिरा जी इन पर भी है या क्या कहना चाहते हैं, ये कौन सी सोच है कांग्रेस की या हमारी सभ्यता की। इस तरह की बात रखेंगे, ऐसी सोच रखेंगे तो आप पार्टी को मिलजुल कर आगे कैसे चला पाएंगे?
और ऐसे लोग जब पार्टी छोड़ के जाएंगे तो पार्टी में भी एक वैक्यूम बनेगा, एक गैप बढ़ेगा, उसका नुकसान होगा।
इतनी लंबी लेगेसी रही है और खुद सीनियर नेता रहे, उनकी बेटी भी रही, अब तो चलो चले गए हैं बीजेपी में, तो मैं ज़्यादा कुछ क्या बोलूं, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण है और दुख की बात है कि क्यों ऐसे नेता को जाने दिया। छोटी-छोटी बातों से आपने कि, क्या क्या हासिल कर रहे थे और क्या दिखाना चाह रहे थे। स्टार प्रचारक क्या चीज़ होती है, उसमें चालीस नाम डालते हो। वर्किंग प्रेसिडेंट है एक लेडी, अब लेडीज़ को एक और आगे बढ़ाने की भी बात करते हैं, दूसरी ओर ऐसा करते हैं, उनको स्टार प्रचारक नहीं। खुद किरण चौधरी जी इतनी सीनियर नेता, उनको स्टार प्रचारक में नहीं। तो आप दिखा क्या रहे हो और ऊपर से फिर इस तरह के आप बयान देने लग जाते हो।
क्या ये कोई जिम्मेवारी वाली बात है क्या पार्टी को आगे चलाना?
वो लग रहा था कि एस आर के को कॉर्नर करना है इस चुनाव में, तो आप, आप तो कहते हैं ना टाइट के अगेंस्ट आके आप एक, एक चुनाव जीत के आई।
बात ये है कि आप कॉर्नर करो तो बीजेपी को करो ना, बीजेपी को क्यों नहीं कॉर्नर कर रहे? सारी एनर्जी पार्टी के अंदर क्यों लगा रहे हो? कहीं सेल्फ प्रमोशन हो रही है, कहीं पार्टी में ही आप ऐसी गुटबाजी दिखाते हो कि किसी और को टॉलरेट ही नहीं करना है। तो ऐसे कैसे पार्ट, पार्ट, लोग जब उम्मीद करते हैं तो लोगों के सामने उनकी उम्मीद पर खरा उतरने के लिए हमको पार्टी में काम मिलकर करना चाहिए। लेकिन जिनके ऊपर जिम्मेवारी है उनको, उनकी कार्यशैली देखो आप, ऐसे थोड़ा ही होता है।
धन्यवाद। साफ तौर से Kumari Selja जी कह रही हैं कि जिम्मेदारी है और जिनके ऊपर जिम्मेदारी है समन्वय बनाने के लिए उनको आगे आके काम करना चाहिए। कैमरामैन फिरोज के साथ अजय झा, DainikSavera, दिल्ली।
देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें DainikSavera TV, YouTube, Facebook, Instagram, X और व्हाट्सएप चैनल पर।